जावा सीखने के लिए हमारे Channel Learn Coding को SUBSCRIBE करें। हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको for each loop के बारे में बताऊंगा कि जावा में for each loop क्या होता है, इसका सिंटैक्स कैसे लिखना है, flowchart आप किस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं, इन सभी चीज़ों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ये हमारा टाइप नंबर फोर है लूप का। इससे पहले भी मैंने वाइल do while और फॉर लूप आपको बताए हैं, अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देखिए। तो आज हम डिस्कस करेंगे for each loop के बारे में। तो ये हमारा नॉर्मल फॉर लूप का एडवांस वर्जन है जो कि जावा में इंट्रोड्यूस किया गया है, एक नया लूप है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं डेफिनेशन लिख रहा हूँ, फिर सिंटैक्स भी डिस्कस करेंगे। सिंपल सा डेफिनेशन है, for each loop mainly used to each loop mainly used to fetch the values, fetch the values from a collection, from a collection like array. जब आपके पास एरे हो, आप अपने प्रोग्राम में एरे को यूज़ कर रहे हैं, तब उस केस में आपको for each loop को यूज़ करना है। तो इसमें क्या होता है कि for each loop क्या करेगा, आपके एरे में जितने भी एलिमेंट हैं उनको एक एक करके ये फेच करेगा। ठीक है, जब मल्टीपल कलेक्शन हो एलिमेंट का आपके पास, तब आप इस लूप को यूज़ करेंगे। तो ये क्या करेगा, एरे के सभी एलिमेंट को एक एक करके फेच करेगा और उन्हें अपने वेरिएबल में स्टोर करके प्रिंट कर देगा। इसमें आपको कंडीशन भी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ पे मैं सिंटैक्स लिख रहा हूँ for each loop का। तो सिंपल सा सिंटैक्स है, आपको लिखना है फॉर, उसके बाद होगा हमारा डेटा टाइप, उसके बाद for each loop के जो वेरिएबल का आप नेम देना चाहते हैं, मैंने वेर वन दिया है, बीच में आपको देना होगा कोलन, उसके बाद होगा हमारा एरे वेरिएबल। समझिए यहाँ पे हमारा वेर टू एक एरे वेरिएबल है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा। अब यहाँ पे लूप का बॉडी होगा। अब ये जो स्टेटमेंट यहाँ पे लिखा होगा ये बार बार एग्जीक्यूट करेगा। तो ये हो गया सिंपल सा सिंटैक्स। तो अभी मैं flowchart ड्रॉ कर रहा हूँ, फिर सिंटैक्स को हम उसी के साथ समझेंगे। तो flowchart में सबसे पहले आपको स्टार्ट करना है, उसके बाद एरो होगा और यहाँ पे हमारा एलिमेंट का कलेक्शन होगा। ठीक है, यानी समझिए ये हमारा एरे है। तो ये एरे के एलिमेंट को क्या करेगा, सबसे पहले फेच करेगा। फेच करने के बाद जो भी फॉर लूप में स्टेटमेंट लिखा होगा for each loop के अंदर, अगर ये एरे में एलिमेंट होता है तब यस कंडीशन होगा, तो यहाँ पे स्टेटमेंट चलेगा।
ठीक है। उसके बाद फिर से हम क्या करेंगे, एरे में एलिमेंट को फाइंड करने के लिए जाएंगे कि एरे में और भी एलिमेंट है कि नहीं। अगर और एलिमेंट है तो फिर से वो एलिमेंट को उठाएगा और प्रिंट कर देगा। और मान लीजिए एरे के सभी एलिमेंट को इसने प्रिंट करा दिया तो उसके बाद क्या होगा, हमारा for each loop एंड हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं flowchart को क्या कर रहा हूँ, एंड कर रहा हूँ। तो अभी हम इसे syntax से समझा देते हैं। सबसे पहले हमें डेटा टाइप देना है, तो डेटा टाइप आपका वही होगा यहाँ पे जो आपके एरे का टाइप होगा। तो यहाँ पे एक एरे में बना रहा हूँ आपको समझाने के लिए। तो वेर टू हमारा एरे होगा और इसमें कंसिडर करिए मेरे पास फाइव एलिमेंट है। तो सबसे पहले for each loop क्या करेगा, एलिमेंट नंबर टेन यानी जीरो पोजीशन वाले एलिमेंट को उठाएगा। तो ये टेन को क्या करेगा, यहाँ पे वेर वन में स्टोर करेगा for each loop अपने वेरिएबल में। तो अभी वेरिएबल वन में टेन आ चुका है, तो यहाँ पे स्टेटमेंट होगा तो ये टेन प्रिंट होगा। flowchart में देखिए एलिमेंट के कलेक्शन से टेन को उठाया यानी एरे से टेन मिला, इसको मिल गया, तो यहाँ पे स्टेटमेंट प्रिंट हो गया। उसके बाद फिर से जाएंगे हम एलिमेंट को चेक करने और एलिमेंट है कि नहीं। तो यहाँ पे ट्वेंटी है, अभी ट्वेंटी को क्या करेगा, वेर टू से वेर वन में for each loop लेगा और ट्वेंटी को भी प्रिंट करेगा। तो इसी तरह एक एक करके सभी एलिमेंट को ये for each loop लेगा, पांचों को। जब लास्ट में सभी एलिमेंट को ये फेच कर लेगा, प्रिंट करा देगा एक एक करके, तब लास्ट में जब एलिमेंट नहीं मिलेगा तो हम syntax से बाहर आ जाएंगे, for each loop terminate हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा सिंपल सा flowchart और syntax for each loop का। अभी हम प्रोग्राम बना रहे हैं, वहाँ पे हम लाइव प्रैक्टिकल करके देखेंगे। एरे का यूज़ करके हम सिंपल सा for each loop का प्रोग्राम बनाएंगे यहाँ पे। तो चलिए प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं क्लास का नेम ले लेता हूँ, हमारे क्लास का नेम है फॉर ईच। ये हो गया हमारा मेन मेथड। तो जब भी आप for each loop use करें तो यहाँ पे आपके पास मल्टीपल कलेक्शन का वैल्यू होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं उसके लिए एक एरे बना रहा हूँ इंटीजर टाइप का, ए नाम का, और इसमें मैं वैल्यू सेट कर रहा हूँ, फाइव वैल्यू ले रहा हूँ, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी और फिफ्टी। तो ये फाइव वैल्यू है। तो यहाँ पे देखिए हमारा ए नाम का एरे है और इसमें हमारे पास मल्टीपल कलेक्शन है वैल्यू का, पांच वैल्यू रखा हुआ है एरे में। तो एरे क्या होता है, सेम टाइप के डेटा को, कलेक्शन को ही हम एरे कहते हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, for each loop use करके एरे के इन सभी एलिमेंट्स को प्रिंट करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं for each loop का बेसिक syntax लिख रहा हूँ। ये है हमारा बेसिक syntax. अगर आप syntax लिखते हैं तो आपको प्रोग्राम करने में दिक्कत नहीं होगा। तो सबसे पहले हमारे एरे वेरिएबल का हमें नेम लिखना है। तो ये हो गया हमारा एरे वेरिएबल। अब इसे मैं स्टोर करा रहा हूँ एक वेरिएबल बी में। ये हमारा इंटीजर टाइप का बी वेरिएबल मैंने बनाया है। तो ये बी वेरिएबल क्या करेगा, एरे वेरिएबल का सबसे पहले वैल्यू टेन को ये यहाँ पे अपने वेरिएबल में असाइन करेगा। उसके बाद यहाँ पे आप स्टेटमेंट लिख दीजिए इस लूप के अंदर। तो मैं आउटपुट वाला स्टेटमेंट यहाँ पे लिख रहा हूँ, system dot out dot print.
और यहाँ पे मैं बी को प्रिंट कर रहा हूँ। और मैं चाहता हूँ हर वैल्यू के बाद स्पेस प्रिंट हो, तो उसके लिए हम यहाँ पे स्पेस दे रहे हैं। तो अभी ये प्रोग्राम काम कैसे करेगा उसे मैं ड्राई रन कर दे रहा हूँ। सबसे पहले हमारा एरे का जो जीरो पोजीशन पे वैल्यू है यानी टेन, ये वैल्यू हमारे बी में असाइन होगा और ये बी प्रिंट कर देगा टेन को। उसके बाद हमारा for each loop फिर, फिर एरे के पास जाएगा, वहाँ पे कंडीशन देखेगा कि एरे के पास और मल्टीपल वैल्यू है टेन के अलावा, अगर है तो फिर से वो नेक्स्ट वैल्यू ट्वेंटी को उठाएगा, उसे भी बी में स्टोर करके प्रिंट करते जाएगा। इस तरह से ये काम करेगा। तो प्रोग्राम को मैं सेव कर रहा हूँ। डेस्कटॉप लोकेशन मैंने चूज़ करा है, हमारे क्लास का नेम है फॉर ईच। अभी हम कंपाइल और रन करने के लिए कमांड प्रॉम्प्ट ओपन किए हैं। तो सबसे पहले हम डेस्कटॉप लोकेशन पे जा रहे हैं जहां हमारा प्रोग्राम सेव है। तो अभी कंपाइल कर रहे हैं हम जावा सी, क्लास का नेम है फॉर ईच। मैंने एंटर प्रेस करा तो अभी देखिए हमारा प्रोग्राम कंपाइल हो गया है। अब हम इसे रन कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए एरे का पांचों एलिमेंट प्रिंट हो चुका है, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी और फिफ्टी। तो इस तरह से आप for each loop use करके एरे के एलिमेंट को बड़ी ही आसानी से प्रिंट कर सकते हैं। एरे के मामले में for each loop normal for loop से बहुत बेटर होता है, क्योंकि इसमें आपको ना कंडीशन देना होता है ना वैल्यू इनिशियलाइजेशन का कोई टेंशन होता है। अगर आप इसी काम को नॉर्मल फॉर लूप से करने जाएंगे तो उसमें क्या होगा, उसमें सबसे पहले आपको एरे का बेसिक इंडेक्स देना होगा। जैसे हमारा आई का वैल्यू अगर हम यहाँ पे जीरो लेंगे, क्यों? क्योंकि एरे का बेसिक इंडेक्स जीरो से स्टार्ट होता है और इस जीरो पोजीशन पे टेन रखा हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें जीरो लेना होगा बेसिक इंडेक्स। फिर एरे का लास्ट इंडेक्स क्या होता है, एन माइनस वन, यानी फाइव एलिमेंट है, मतलब फाइव माइनस वन फोर। तो यहाँ पे लेस देन हम चलाएंगे फाइव, चाहे तो आप यहाँ पे फाइव भी लिख सकते हैं या फिर एरे वेरिएबल का नेम डॉट लेंथ। इस तरह से अगर आप करेंगे तो भी आपका काम हो जाएगा और आपको यहाँ पे वैल्यू को इंक्रीमेंट भी करना होगा। उसके बाद ये आउटपुट वाला जो स्टेटमेंट है आपको यहाँ पे लूप के अंदर प्रिंट करना होगा। तो यहाँ पे प्रिंटिंग का भी स्टाइल आपका थोड़ा सा अलग रहेगा। आपको क्या करना होगा, एरे वेरिएबल का नेम और आई के साथ प्रिंट करना होगा, क्योंकि ये आई वेरिएबल जीरो से लेके फोर तक जाएगा सभी एलिमेंट को सेलेक्ट करते हुए। तो अभी इस प्रोग्राम को अगर हम सेव करें तो हमारा फॉर लूप भी काम करेगा और for each loop भी काम करेगा। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा for loop, for each loop का रिजल्ट है और ये वाला रिजल्ट हमारा सिंपल फॉर लूप का रिजल्ट है, इस वाले फॉर लूप का। तो एरे के केस में हमारा जो for each loop होता है वो बेटर होता है हमारे इस नॉर्मल फॉर लूप के मुकाबले। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं SUBSCRIBE करिए।